क्या आपने कभी डाइमन्स की बारिश देखी है? एक आम इंसान अपनी पूरी जिंदगी में कितनी किलोमेटर चलता है? एक न्यूबॉन बच्चे में क्या हमसे जादा हडिया होती है? ये रहे कुछ ऐसे चौका देने वाले साइंस फाक्स लेकिन इससे पहले कि हम शुरू करें, आप हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें कभी सोचा है ये नाक में दम कर दिने वाले कीड़े सुनते कहां से होंगे? उनकी पेट से? जी हाँ, इंसानों की तरह इन कीडों के कान उनके सर पर नहीं होते इनका साउन डिटेक्टर एक पतली सी मेंब्रेन है, जससे टाइम पैनन कहते हैं ये मेंब्रेन उसके पास से आने वाली अवाजों को वाइब्रेशन में कनवर्ट करती हैं जससे ग्रास हॉपर्स आपस में कमिनिकेट करते हैं वेट लोस करना और फिट रहना हर अनसान जरूरी समझता है लेकिन आपका यही प्लान हमारे मून पर काफी अलग होता मून पे ग्राविटी बहुत लो होती है, धर्ती से 6 गुना कम ये इसलिए है क्योंकि मून का मास धर्ती के सिर्फ 1% जितना होता है तो अगर धर्ती पे आपका वेट 50 kg है, तो मून पे आपका वेट सिर्फ 8.27 kg ही होगा हमारे सोलार सिस्टम के दूर के पडूसी प्लानेट नेप्चून का अटमोस्फियरिक प्रेशर इतना जादा होता है कि वो कार्वन आटम्स को क्रिस्टलाइज कर देता है एक लाब में किये गए एक्सपेरिमेंट के बाद पता चला कि हर साल नेप्चून पे 2.2 मिलियन पाउंड डायमेंड की बारिश होती है जिसकी मार्किट वाल्यू 11 ट्रिलियन डॉलर्स है जब आप एक न्यूबॉन बेबी थे आपके हाथ पैर और मुझ सब छोटे और प्यारे से थे लेकर एज के साथ आप बड़े होते गए और आपकी बोन्स पी एक न्यूबॉन बेबी के शरीर में कुछ 300 बोन्स होती है इन में से कुछ बोन्स एक soft और flexible material की बनी होती है जिससे cartilage कहते हैं यही cartilage धीरे धीरे बोन्स के साथ replace हो जाती है यह प्रक्रिया हमारे 25 years के हो जाने तक चलती है हर स्टार की एक life होती है और हर कुछ मिलियन साल बाद यह बड़े गर्म और bright होते है हमारा सूरज भी कुछ ऐसा ही है 2 billion के बाद यह इतना गर्म हो जाएगा कि धर्ती पर सारी नदिया evaporate हो जाएगी जिससे हमारा यहां रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा एक ostrich हम इनसानों को भले race में हरा दे लेकिन जब दिमाग चलाने की बात आएगी यह बिना उडान के पंची बहुत पीछे रह जाएंगे इन ostrich की आखे इनके दिमाग से भी बड़ी होती है इनके छोटे दिमाग होने की कारण यह जल्दी नहीं सूच पाते और बहुत ही जल्दी एक शिकार बन जाते है एक average और healthy 80 years का इंसान अपने पूरी जिंदिगी में कुछ 216 million steps लेता है जिससे calculate करने पर कुछ 2 lakh km जितना distance आता है यही distance अगर हमारी धर्ती के equator से चले तो यह 80 years का इंसान 5 बार घुम के आचाएगा वेल तो यह कुछ ऐसे चौका देने वाले facts अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे like, share और subscribe जरूर करें